नमस्कार, मैं doctor Navdeep Singh, associate professor, botany department, Dungar college. इस प्रेजेंटेशन में मैं आपको बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन की जो जेनेटिक्स है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपसे चर्चा करूंगा, उसके बारे में मैं बताऊंगा, क्योंकि इससे पहले का जो प्रेजेंटेशन था उसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से नाइट्रोजनेज एंजाइम किस तरह से अमोनिया का निर्माण करता है नाइट्रोजन, मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन को लेकर के, और कैसे उसके अंदर मोलिब्डो फेरोडॉक्सिन या एजोफेरोडॉक्सिन जो है प्रोटीन्स या उनके सब यूनिट्स कैसे काम करती हैं। तो इसके अंदर अब इनकी जेनेटिक्स क्या है, ये जो नाइट्रोजन फिक्सर्स हैं या नाइट्रोजन फिक्सिंग जो माइक्रोब्स हैं जिन्हें हम डाइजोट्रॉप्स भी कहते हैं, इनकी क्या जेनेटिक्स है, कौन कौन से जीन इसके अंदर काम करते हैं। देखिए इसमें इसके बारे में मैं आपको क्या होता है कि नोड्यूल का जो फॉर्मेशन है, रूट नोड्यूल बनाने वाले और बनाने का काम और नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम, ये दोनों काम अलग अलग है।
जनरली डिटेल के अंदर अभी बताऊंगा।
नोड्यूल का काम अलग प्रकार से होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन अलग प्रकार से होता है, और ये दोनों काम जो है ये इनके जो नाइट्रोजन फिक्सर्स हैं या जो डाइजोट्रॉप्स हैं या जो बैक्टीरिया हैं, माइक्रोब्स हैं, साइनोफाइसी के जो मेंबर्स हैं, उनके जो क्रोमोसोम्स हैं, उनके जीन, उन पर जो जीन मौजूद हैं उनके द्वारा कंट्रोल होता है। और ये भी हमें पता है कि जो जो सिम्बायोटिक बैक्टीरिया हैं या सिम्बायोटिक डाइजोट्रॉप्स हैं वही नोड्यूल का फॉर्मेशन करते हैं, रूट नोड्यूल वही बनाएंगे, जबकि जो नॉन सिम्बायोटिक हैं या एसिम्बायोटिक हैं, जो फ्री लिविंग बैक्टीरिया हैं, फ्री लिविंग माइक्रोब्स हैं जो सॉइल के अंदर मिल रहे हैं, वो बिना नोड्यूल बनाए नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। तो इसलिए नोड्यूल का जो फॉर्मेशन है और जो नाइट्रोजन का जो फिक्सेशन है उसके लिए जो डाइजोट्रॉफ में जीन्स जो देखे गए हैं वो तीन प्रकार के जीन देखे गए हैं। ये कौन कौन से जीन्स हैं? ये जीन है, देखिए, पहला एक तो नोड जीन्स, जिन्हें हम नोड्यूल फॉर्मिंग जीन भी बोलते हैं, जो रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन करने में अपने कंट्रोल करते हैं। दूसरे प्रकार के जीन्स हैं निफ जीन्स, जो नाइट्रोजन फिक्सिंग जीन्स हैं, और तीसरे प्रकार के हब जीन्स हैं जो हाइड्रोजन अपटेक जीन है, जो वापस नाइट्रोजनेज एंजाइम को हाइड्रोजन उपलब्ध करवाते हैं। अब देखिए नोड जीन क्या है। नोड जीन के बारे में सबसे पहली बात तो यह है कि राइजोबियम की जो नोड्यूल बनाने वाली जितनी भी जाती हैं उसमें एक बहुत बड़ा प्लाज्मिड उपस्थित होता है, बड़ा प्लाज्मिड होता है जिसे हम मेगा प्लाज्मिड कहते हैं। तो रोजनबर्ग ने उन्नीस सौ इक्यासी में इस मेगा प्लाज्मिड पर बहुत से जीन देखे जिन्हें उसने नोड जीन कहा। अब एक्चुअल में ये जो नोड जीन है, इस नोड जीन की लंबाई करीबन 8.5 किलो बेस पेयर होती है और वास्तव में ये खुद नोड जीन जो है चार जीनों से निर्मित होता है, जिन्हें nod A, nod B, nod C और नोड डी कहते हैं। और ये जीन जो है चार प्रकार के प्रोटीन्स को कोडेड करते हैं, जिन्हें इन प्रोटीन्स को कहते हैं 196, 217, 402 और 211 अमीनो अम्ल जो है उनके कोडेड करते हैं। और कोंडोरोसी जो था उसने उन्नीस सौ बयासी में ये बताया कि राइजोबियम की विभिन्न जातियों के नोड जीन का 69 से 72% भाग होमोलोगस होता है, मतलब एक जैसा होता है, इसलिए इन्हें कॉमन नोड जीन्स बोला जाता है इनको। और कोंडोरोसी और उनके साथियों ने उन्नीस सौ बयासी में राइजोबियम मेलिलोटाई के मेगाप्लाज्मिड को राइजोबियम की अन्य जातियों और एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस में स्थानांतरित करके अल्फा अल्फा ट्यूमिफेशियंस में स्थानांतरित करके अल्फा अल्फा के नोड्यूल्स का निर्माण दर्शाया था इन्होंने। और राइजोबियम में पाए जाने वाले जो कॉमन नोड जीन्स के जो 25 किलो बेस पेयर मेगाप्लाज्मिड के टुकड़े को प्लाज्मिड के साथ जोड़ करके एक recombinant plasmid P P three four six का निर्माण भी किया गया। तो ये नोड जीन के बारे में थोड़ी सी ये जानकारी है कि भाई नोड जीन जो है इसमें चार जीन्स होते हैं, नोड ए, बी, सी और डी। ये आपको जरूर ध्यान रखना है। और कॉमन नोड जीन क्या है इसका भी आपको ध्यान रखना है। दूसरे प्रकार के जीन है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करने में या नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहायक होते हैं, वो जीन कहलाते हैं निफ जीन कहलाते हैं। तो ये जीन जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन के जीन है और ये जीन दोनों में ही, दोनों प्रकार के बैक्टीरिया के अंदर मिलते हैं, सिम्बायोटिक में भी और नॉन सिम्बायोटिक के अंदर भी। सहजीवी जीवाणु में भी मिलेंगे और असहजीवी जीवाणुओं के अंदर भी मिलेंगे। जैसे राइजोबियम लेग्यूमिनोसिरम और राइजोबियम मेलिलोटाई के अंदर ये जीन्स मेगाप्लाज्मिड पर नोड जीन्स के पास, जबकि साइनोबैक्टीरिया के अंदर जो है ये जैसे साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी को बोलते हैं, जैसे एनाबिना नॉस्टॉक एनाबिना है, और जो फ्री लिविंग बैक्टीरिया में ये गुणसूत्रों पर पाया जाता है, जबकि इसमें तो ये मेगाप्लाज्मिड में नोड जीन के पास मिलता है निफ जीन, जबकि उसमें साइनोबैक्टीरिया के अंदर ये कहाँ पाया जाएगा निफ जीन, ये उनके मेन जो क्रोमोसोम है उस क्रोमोसोम के ऊपर पाया जाता है।
और क्लेबसिएला।
न्यूमोनाई जो बैक्टीरिया है इसमें निफ जीन का जो मैपिंग हुई है, इसके निफ जीन की मैपिंग से ये पता चला है, ये मैपिंग मैं अभी आपको दिखाता हूँ अभी अगली स्लाइड के अंदर, कि इस जीन का जो मानचित्र है या मैप, मैप है, इससे पता चलता है कि इस निफ जीन की संख्या करीबन सत्रह होती है इस जो, और ये सात या आठ ओपरॉन से बने हुए रहते हैं। इसमें सात या आठ ओपरॉन आपको मिलेंगे इसके अंदर, और हर एक ओपरॉन जो है एक पॉलीसिस्ट्रॉनिक एमआरएनए का निर्माण करता है। मतलब सभी ओपरॉन जिनकी कुल लंबाई चौबीस किलो बेस पेयर होती है, और ये बैक्टीरिया के जीनोम में हिस्टिडीन और शिकिमिक एसिड के जीन के मध्य में स्थित रहते हैं। और इन्हें जो ये ओपरॉन है इन इन्हें QB, AL, FM, VSUX, NE, YKDH और जे नाम दिए गए हैं। अभी मैं बताता हूँ आपको, इसको मैपिंग के अंदर देख के आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी चीज़ें। और जो उत्परिवर्तन के अध्ययन है उनसे सभी जीनों के जो कार्य हैं उनका पता लगाया जा चुका है। मतलब जो म्यूटेशनल स्टडीज हैं उनसे ये सब पता लगाया जा चुका है कि ए, सभी कौन कौन से जीन क्या क्या काम करते हैं। जैसे ये ओपरॉन जो YKDH है, ये YKDH जो है एंजाइम नाइट्रोजनेज को कोड करता है। ये जो नाइट नाइट्रोजनेज एंजाइम है, अभी मैं आगे आगे दिखाता हूँ आपको पूरी डिटेल में, ये नाइट्रोजनेज एंजाइम को कोड करता है ये। और जबकि एच डी और के, ये एच डी और के जो है ये आ, मतलब एच तो जो है एजो एच जो है एजोफेरोडॉक्सिन जो प्रोटीन था, मैंने आपको पहले वाली उसमें प्रेजेंटेशन में बताया था, एजोफेरोडॉक्सिन प्रोटीन को डिनोट करता है। जबकि जो डी है ये मोलिब्डोफेरोडॉक्सिन को कोड करेगा, और जबकि जो के है, के इसकी सब यूनिट्स को डिनोट करता है। जो मोलिब्डोफेरोडॉक्सिन है उसकी जो सब यूनिट्स है, जो एफई सब यूनिट्स होती हैं, उनको ये कोडेड करता है ये। तो इस तरह से इनको सब, इनके बारे में सबके बारे में पता। अच्छा, और जो एल है, ये एल जो है रेगुलेशन का काम करता है, रेगुलेटरी जीन्स हैं ये, रेगुलेट रेगुलेटरी ऑपरॉन्स कहलाते हैं ये एल जो है। तो इस तरह से ये मैं अब आगे दिखा, ये देखिए इसका ये मैप है, ये निफ जीन है। इस निफ जीन के ये जो मैंने आपको बताया था कि सात या आठ जो या आपको ओपरॉन दिखाई दे रहे हैं, ये ओपरॉन है, देखिए ये ओपरॉन है क्यूबी, ये है एल और ये है एफएम और ये है V S U X, V S U X और ये है इसके अंदर एन ई और ये है वाई के डी एच। अब देखो इसके अंदर जो क्यूबी है ये तो मोलिब्डेनम को कोट कर रहा है, जबकि मैंने आपको बताया था कि जो वाई के डी एच है, ये वाई के डी एच जो ओपरॉन है ये मोलिब्डोफेरोडॉक्सिन नाइट्रोजनेज एंजाइम जो है उसको कोड करता है ये, जिसमें ये ये तो मोलिब्डोफेरोडॉक्सिन का है और ये एजोफेरोडॉक्सिन को ये कोड कर रहा है ये इस तरह से। और ये जो एम जो है एम ये जो एफएम है, एफएम जो है ये आपके एजोफेरोडॉक्सिन की प्रोसेसिंग में उसको कंट्रोल करता है, जबकि एसयू जो है, वीएसयू जो है, वीएसयू एक्स जो है ये मोलिब्डोफेरोडॉक्सिन जो प्रोटीन है, जो जिसकी चार सब यूनिट्स होती हैं, उनको ये कंट्रोल करता है, उनकी उनकी गतिविधियों को ये कंट्रोल करता है ओपरॉन। तो इस तरह से ये देखो, ये सारा जो निफ जीन है, इस निफ जीन के द्वारा ही पूरी नाइट्रोजनस एंजाइम की जो क्रियाविधि है, मैकेनिज्म है, वो कंट्रोल की जाती है इसके द्वारा, सारा इसी के द्वारा कंट्रोल करके। और इस तरह से देखिए ये नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स बनता है और इस कॉम्प्लेक्स से ही जो एटीपी ग्रहण करके इसकी जो सब यूनिट्स हैं, एजोफेरोडॉक्सिन की जो सब यूनिट्स थी वो एटीपी ग्रहण करके और इस तरह से नाइट्रोजन को, फ्री नाइट्रोजन को अमोनिया के अंदर कन्वर्ट करती हैं। और ये सारी क्रिया जो है ये इन जीन्स के द्वारा कंट्रोल होती है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो ओपरॉन है वो मैंने आपको ये बताया वाई के डी एच जो है ये इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से ये मैपिंग से पता लग गया कि ये कैसे इसको कंट्रोल किया जाता है। तो ये निफ और ये जो निफ जीन है, इस ऐसा प्रयास किया जा रहा है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा इन जो ये जो निफ जीन है, इन निफ जीन को प्रोकैरियोट्स या यूकैरियोट्स में इसको ट्रांसफर कर दिया जाए, जिससे हम ऐसे पौधों के अंदर भी नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करवा सके जिसके अंदर ये नोडल फॉर्मेशन वगैरह नहीं होता है, नोड्यूल्स नहीं बन सकती जिनके अंदर, जैसे मोनोकोट्स फसलों के अंदर है। तो इसके लिए जो डोनर बैक्टीरिया है और कौन से रिसेप्टर जो जीन है और जो उनके वेक्टर्स हैं या कैरियर्स हैं, वो इसके बारे में थोड़ा सा इसमें बताया गया है कि क्लेबसिएला का जो रिसेप्टर जीन है वो एग्रोबैक्टीरियम है और आरडीआई प्लाज्मिड इसका वेक्टर है। इस तरह से राइजोबियम, एजेटोबैक्टर, चावल और ईस्ट इसके अंदर इन इनको जो है इसका निफ जीन का ट्रांसफर किया गया है इसके अंदर, और इसका जो वेक्टर है वो है एग्रोबैक्टीरियम प्लाज्मिड या ई कोलाई प्लाज्मिड। तो इन ये जो निफ जीन है इनका स्थानांतरण अगर एक बीजपत्री अनाज फसलों में अगर हो जाए तो उसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन की जो क्षमता उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि जनरली हमें पता है कि ये नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है ये डाइकोट जो है, जैसे लेग्यूमिनस फैमिली के अंदर जो नोड्यूल फॉर्मेशन हो रहा है उसी के अंदर ये नाइट्रोजन फिक्सेशन की क्षमता है। तो अगर हम किसी तरह से इन जीनों को मोनोकोट फसलें जो हैं, जितनी भी फसलें जनरली मोनोकोट्स ही हैं, जैसे चावल है या आपके ये जितने भी मोनोकोट फसलें हैं उनके अंदर, अनाज की फसलों के अंदर अगर हम इसको किस तरह से अगर उसको ट्रांसफर कर दें तो वहाँ ये नाइट्रोजन फिक्सेशन कर करके उत्पादन इससे बढ़ाया जा सकता है और इनसे प्रोटीन की जो है पूर्ति भी हो सकती है। तो इसी निफ जीन की क्या है प्रोकैरियोटिक उत्पत्ति होने के कारण, क्योंकि ये प्रोकैरियोटिक है, ये पता है कि भाई राइजोबियम जो है प्रोकैरियोट है, उसी के अंदर ये निफ जीन मौजूद है, तो वो इसकी उत्पत्ति प्रोकैरियोटिक है, इसी वजह से इनकी जो क्लोनिंग है वो प्रोकैरियोट्स में क्लोनिंग होना बहुत ईजी है। और इसी को ध्यान में रखते हुए क्या है कि क्लोरोप्लास्ट जो है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर निफ जीन को जो है स्थानांतरित करके और इसे नाइट्रोप्लास्ट का रूप देने की कोशिश की जा रही है। आ, लेकिन अभी क्या है कि ये ट्रांसफर टेक्निक इतनी इफेक्टिव नहीं है। और दूसरा कारण क्या है कि इसमें प्रकाश संश्लेषण में जो ऑक्सीजन उत्पन्न होती है वो ऑक्सीजन जो है नाइट्रोजन नाइट्रोजनेज की जो है वो उसकी सुरक्षा व्यवस्था को जो है उसमें बाधा बनती है सबसे बड़ी। तो ये थोड़ी सी जो परेशानी है जिनको दूर करने की कोशिश की जा रही है और काफ़ी हद तक इसमें हमारे कृषि वैज्ञानिकों को सफलता भी मिली है। तो ये इस निफ जीन की वजह से ही संभव हो पाया है और क्योंकि इसकी मैपिंग हो चुकी है, सारा इसके बारे में पता लग चुका है, इसलिए आने वाले समय के अंदर ये बहुत ही लाभकारी सिद्ध हो सकता है। अब तीसरे प्रकार का जो जीन है वो हब जीन। ये देखिए कि नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रक्रिया के दौरान जो हाइड्रोजन ग्रहण करने वाला जो जीन है वो हब जीन होता है, हाइड्रोजन को जो कंट्रोल करता है। तो इस ये जीन क्या करता है कि आ, ये राइजोबियम की कुछ जातियों में पाया जाता है ये जीन, जैसे राइजोबियम लेगुमिनोसरम में है। तो ये जीन क्या करता है कि नाइट्रोजन से जो अमोनियम में जो परिवर्तन होता है, नाइट्रोजन से ये जो अमोनियम में जो परिवर्तन हो रहा है, इस दौरान जो ये जो हाइड्रोजन बन रही है, ये हाइड्रोजन इसका रिसाइकलिंग करता है। ये हाइड्रोजन पुनः नाइट्रोजनेज एंजाइम को प्रोवाइड की जाती है यहाँ पे, ताकि ये दोबारा नाइट्रोजन फिक्सेशन से अमोनिया बनाया जा सके। तो ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज्यादातर क्या होता है कि लेग्यूमिनस प्लांट्स जो है उसके अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन की जो प्रक्रिया है उसमें हाइड्रोजन के इस ये जो निष्कासन है, इस निष्कासन में करीबन 30 से 50 परसेंट एनर्जी NADPH2 और ATP से जो एनर्जी मिल रही है, इसमें करीबन 30 से 50 परसेंट एनर्जी इस हाइड्रोजन को निकालने में खप जाती है, खत्म हो जाती है। तो अगर इससे इससे क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन की क्षमता में कमी होएगी, क्योंकि ज्यादा एनर्जी तो इस हाइड्रोजन को निकालने में हो रही है। कि अगर हम इस तरह का कुछ ऐसा जुगाड़ कर लें या कोई इस तरह की टेक्निक डेवलप कर लें जिसमें ये इस हाइड्रोजन को हम निकलने ही नहीं देवे और इसको वापस इस तरह का नाइट्रोजनेज को हम अगर इसको प्रोवाइड कर दें, तो इससे करीबन 8 से 13 परसेंट जो है एनर्जी जो है हम सेव कर सकते हैं, उस ऊर्जा के नुकसान को या ऊर्जा के व्यय को हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये अभी कोशिश चल रही है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने राइजोबियम लेग्यूमिनोसरम के हब जीन को राइजोबियम की दूसरी जातियों में स्थानांतरित किया है और राइजोबियम की इस जाति से चने की जो चने की जो रूट्स हैं उसके अंदर रूट नोड्यूल जो है उसका निर्मित किए गए और इस तरह से ये जो हब जीन का जो इंटर स्पेसिफिक जो जीन ट्रांसफ़र है, ये इस वर्ल्ड का पहला एक एग्जाम्पल है। और उस ये जीन जो है चने के अंदर अपने आप को डिनोट करके या अपने आप को अभिव्यक्त करके और सफलतापूर्वक जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन की क्षमता को बढ़ा रहा है। तो इस तरह से तीन जो जीन है मैंने उसके बारे में बताया आपको, नोड जीन, निफ जीन और हब जीन। तो ये इस तरह से डायजोट्रॉफ में जेनेटिक रेगुलेशन होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन का। ये देखिए इस तरह से ये रूट नोड्यूल्स हैं, जैसे आपको मैंने मेरे पहले प्रेजेंटेशन में बताया था, ये तो तीसरा प्रेजेंटेशन है बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन का। तो किस तरह से फ्लेवोनॉइड्स से इंड्यूस होकर के और नोड जीन जो है, ये node gene root nodule formation को जो है नोड फैक्टर्स के सहायता से जो है नोड्स नोड्यूल को जो है प्रेरित करता है बनाने के लिए रूट नोड्यूल्स को। नोड जीन में मैंने आपको बताया था ए बी सी डी चार जीन्स और होते हैं इसके अंदर। तो इस तरह से ये रूट एयर्स जो है इस तरह से हुक की तरह बन जाते हैं, जिसके अंदर से होकर के ये राइजोबियम बैक्टीरिया इसके अंदर होकर के ये इन्फेक्शन थ्रेड बनाता है। इन्फेक्शन थ्रेड से फिर ये कॉर्टिकल रीजन में जाकर के रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन करता है। और इस रूट नोड्यूल के अंदर ही नाइट्रोजनस एंजाइम निफ जीन के द्वारा जो कंट्रोल होता है, ये नाइट्रोजनस एंजाइम की सहायता से वायुमंडल की जो मुक्त नाइट्रोजन है या मोलिकुलर नाइट्रोजन है, गैसियस अवस्था की जो नाइट्रोजन है, इसको 16 एटीपी की सहायता से दो अणु अमोनिया के अंदर कन्वर्ट कर लेता है और ये हाइड्रोजन भी मुक्त होती है और इसमें कुल 16 एटीपी एनर्जी इसके अंदर जो है कंज्यूम होती है। तो ये इसके जो जेनेटिक इसका जो है, और हब जीन क्या करता है, हब जीन ये हाइड्रोजन जो है, ये हाइड्रोजन वापस नाइट्रोजनेज एंजाइम को प्रोवाइड करता है ये, ताकि ये नाइट्रोजनेज एंजाइम वापस इसका उपयोग अमोनिया को बनाने में कर सके। तो इस जो डायस्ट्रॉफ की जो जेनेटिक्स है या जो नाइट्रोजन फिक्सर्स की जो जेनेटिक्स है, इसके बारे में अगर आपको कोई किसी तरह का डाउट है, किसी तरह की शंका है, तो आप निसंकोच होकर के मुझे मेरे व्हाट्सएप पर या इस यूट्यूब चैनल पर ही आप कमेंट करके आप पूछ सकें। धन्यवाद। Thank you very much. Take care.